हेलो फ्रेंड्स, आजकल मार्केट बिल्कुल हरी भरी सब्जियों से भरी पड़ी है और देख के मन खुश हो जाता है, इतनी फ्रेश सब्जियाँ आई हुई हैं मार्केट में। तो उन्हीं में से मैं आज आपके साथ palak paneer की recipe शेयर कर रही हूँ अपनी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं palak paneer. उसके लिए मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी पालक लिया है ये, और मैंने उसके रूट्स पहले निकाल के रख लिए हैं। अगर कोशिश कीजिए कि आप जो पालक या ग्रीन वेजेस लेकर आते हैं उसको उसी टाइम क्लीन करके रख लें ताकि वो ख़राब ना हो। और अगर ऐसा नहीं कर पाते हैं तो एटलीस्ट उसके रूट्स उसी टाइम कट करके आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पालक को जो अच्छे से क्लीन करके रख लिया है और अब हम इसको दो से तीन बार अच्छे पानी से, क्लीन वाटर से भी क्लीन कर लेंगे ताकि जो मिट्टी वगैरह होती है वो निकल जाए अच्छे से, क्योंकि ग्रीन वेजेस में मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है। तो क्लीन करने के बाद मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है और पैन में मैंने और उसमें पानी जो है वो बॉईल के लिए रख लिया है। जब पानी बॉइलिंग स्टेज पे आ जाए तो हम उसमें अपनी पालक जो है वो डालेंगे और तीन से चार मिनट तक उसको बॉईल करेंगे। आप चाहें तो पालक को ओपन भी बॉईल कर सकते हैं या फिर आप कवर भी कर सकते हैं इसको। तो हमारा दो से तीन मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारा जो पालक है वो बॉईल हो गया है। अब हम इसको जो पानी से, गर्म पानी से निकाल लेंगे। इसके लिए मैंने एक अनदर बाउल लिया है और उसमें ठंडा पानी लिया है। ठंडे पानी से होता क्या है कि जो पालक है उसका जो cooking प्रोसेस होगा वो रुक जाएगा और पालक जो है हमारी वो हरी की हरी रहेगी। तो यहाँ पे मैंने ये पालक को ठंडे में डाल लिया है। आप देख सकते हैं कि ये कितनी हरी लग रही है। इसके बाद हम पालक को बिना पानी के एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करेंगे और साथ में दो हरी मिर्च, एक अदरक डालकर एक अच्छी सी प्यूरी बना लेंगे। अगर आपको, आप चाहें तो हरी मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। ये मैंने एक प्यूरी बना ली है इसकी पालक की और ये देखिए कितने अच्छा कलर आया है इसका। तो अब चलिए तड़के की तैयारी करते हैं। उसके लिए मैंने एक पैन लिया है और पैन में मैंने मक्खन डाला है। मक्खन को थोड़ा सा हॉट होने के बाद उसमें हम, ताकि मक्खन जले नहीं, उसके साथ में आधा चम्मच ऑयल डालेंगे। जब ये थोड़ा गर्म हो जाए उसके बाद हम एक छोटी चम्मच जी, जीरा डालेंगे और थर्टी सेकेंड के लिए उसको भून लेंगे। जीरा भूनने के बाद हम उसमें लहसुन, अदरक और प्याज डालेंगे जो मैंने पहले से ही चॉप करके रख लिया है। तो सबसे पहले हम लहसुन को डालेंगे ताकि जो लहसुन का जो टेस्ट होता है वो हमें palak paneer में अच्छे से आए। तो उसको मैंने यहाँ पे एक मिनट के लिए भून लिया है। एक मिनट भूनने के बाद फिर हम उसमें अदरक डालेंगे। अदरक को भी हमने एक मिनट तक भूनना है और साथ में अब हम उसमें जब ये भून जाए अच्छे से, थोड़ा सा बर्निंग सा टेस्ट आने लग जाए जो लहसुन और अदरक का होता है, उसके बाद हम उसमें प्याज डाल देंगे। प्याज डालने के बाद हम उसको दो से तीन मिनट तक भून लेंगे, जब तक कि प्याज जो है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए।
गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसमें अब अपना टमाटर डालेंगे। टमाटर को भी मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है और टमाटर डालने के बाद अब हम इसमें अपने मसाले डालेंगे। मसालों में मैंने यहाँ पे लाल मिर्च, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच हल्दी डाली है। तो इन सब मसालों को डालने के बाद हम अच्छे से इनको मिक्स करेंगे और टमाटर को पकने के लिए दो से तीन मिनट लगेंगे ताकि जो टमाटर का कच्चापन है वो ना रहे और जो मसाले हैं वो भी अच्छे से इसके साथ मिक्स हो जाएं। आप चाहें तो टमाटर को पकने के लिए एक चम्मच पानी डालकर और जो पैन है उसको ढककर टमाटर को पका सकते हैं ताकि उसका जो खट्टापन होता है या कच्चापन होता है वो ना रहे और बीच-बीच में इसको हिलाते रहिए। तो ये हमारे यहाँ पे जो टमाटर है वो ऑलमोस्ट पक गए हैं, मसाला अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें पालक, अपना जो पालक की प्योरी है वो डालेंगे और उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम धीमे ही रखना है, उसको हाई फ्लेम या मीडियम नहीं करना है। एंड उसको मिक्स करने के बाद अब हम इसमें अपने अकॉर्डिंगली, अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए नान या रोटी के साथ या राइस के साथ खा रहे हैं तो ग्रेवी उसके अकॉर्डिंगली आप इसमें एक कप पानी डाल दीजिए और उसको पाँच से छः मिनट लगेंगे पकने में। यहाँ पे हमारा पाँच से छः मिनट हो गए हैं और ये ग्रेवी देखिए अच्छी सी कलर आ गया है इसका। अब हम इसमें पनीर डालेंगे। पनीर को मैंने पहले ही क्यूबिक में काट के रख लिया था और यहाँ मैं 300 ग्राम पनीर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो पनीर को रोस्ट करके भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें थोड़ी सी Kasturi methi डालेंगे। अपने हथेलियों के बीच में थोड़ा सा रब करके Kasturi methi इसमें डालेंगे और अच्छे से उनको मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट ढककर पका लेंगे। ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पालक ऑलरेडी इतना पक चुका है। ये सिर्फ ताकि जो पनीर है उसमें जो मसालों का अच्छा सा टेक्सचर अंदर चला जाए उसके लिए हम उसको ढक के दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। तो हमारा जो palak paneer है वो रेडी हो गया है और अब आप इसको किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप नान, रोटी, राइस। अगर आपको मेरी palak paneer की recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें and share and like. And मिलते हैं अपनी नेक्स्ट recipe के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।